Solve for x and y. अब यहाँ पे एक pair of linear equation दिया हुआ है और हमें इसको x और y के लिए सॉल्व करना है। ये question Cbse all India exam 2008 में पूछा गया था तीन मार्क्स के लिए। अब अगर हम linear equations की बात कर रहे हैं, pair of linear equations की बात कर रहे हैं, तो उसको सॉल्व करने के कई तरीके होते हैं, सब्स्टिट्यूशन, एलिमिनेशन, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, और आप किसी भी मेथड से इसको सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन जब आप इस क्वेश्चन को exam में सॉल्व कर रहे हैं तो हमारे मन में एक चीज़ ये भी होती है कि हम इसको कम से कम समय में अच्छे से अच्छे तरीके से सॉल्व कर दें। तो इस इक्वेशन में, इन दोनों इक्वेशन में ऐसा क्या खास बात है कि हमको थोड़ा सा ज़्यादा इसमें सोचना पड़ेगा? तो अगर देखा जाए तो अगर मैं इन दोनों इक्वेशन को ध्यान से देखूँ तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा मुझे कुछ रिलेशन दिख रहा है, और वो रिलेशन ये है कि जो यहाँ पे x का कोफिशिएंट है 37, वो दूसरे वाले इक्वेशन में y का कोफिशिएंट हो जा रहा है, और जो यहाँ पे y का कोफिशिएंट है ये 43, वो दूसरे वाले इक्वेशन में x का कोफिशिएंट हो जा रहा है, मतलब दोनों के कोफिशिएंट्स इंटरचेंज हो जा रहे हैं। तो यहाँ मुझे लगता है जिन, जिस सर जी ने इस क्वेश्चन को सेट किया था उन्होंने थोड़ा दिमाग लगाया था, तो कोई बात नहीं, हम भी थोड़ा और दिमाग लगाते थे। तो जब इस फॉर्म के pair of linear equations हमें दिखते हैं तो इनको सोचने का एक तरीका ये हो सकता है कि कैसे हम इनको थोड़ा और आसान बना दें, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन मेथड या एलिमिनेशन मेथड किसी से भी इसको सॉल्व करूँगा तो सॉल्व तो हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे नंबर्स कुछ ज़्यादा टेढ़े मेढ़े हैं, 37, 43, 123, 117, तो कैलकुलेशंस में थोड़ी सी मुश्किल आएगी मुझे। तो उससे बचने के लिए एक थोड़ा सा हम दिमाग यहाँ ये लगा सकते हैं कि इन दोनों इक्वेशन को पहले तो हम ऐड कर देते हैं। तो वो करने से क्या होगा, तो वो करने से जैसे ही मैं यहाँ पे x के कोफिशिएंट्स को ऐड करूंगा मेरे पास एक नंबर आ जाएगा जो कि y के कोफिशिएंट्स को ऐड करने पे भी मिलेगा, क्योंकि हम काम तो सेम ही कर रहे हैं, 37 43, यहाँ भी 43 37, तो वो मैं बाहर कर सकता हूँ। तो मेरे पास एक सिंपल सा इक्वेशन आ जाएगा जिसमें सिर्फ x और y बचेंगे। तो इससे तो हमें एक इक्वेशन मिलेगा। दूसरा इक्वेशन कैसे मिलेगा? उसी तरीके से जब मैं इन दोनों इक्वेशंस को आपस में सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, क्योंकि 37 माइनस 43 मुझे एक वैल्यू देगा और 43 माइनस 37 एक दूसरा वैल्यू देगा। हाँ, ये मैं ज़रूर मानता हूँ कि दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट होंगे, एक पॉजिटिव होगा तो दूसरा नेगेटिव हो जाएगा, लेकिन फिर भी हम इसको, इसको फिर रिलेट करने में हमें आसानी मिलेगी। तो एक काम करते हैं, एक्चुअली एक करके देखते हैं, इतना बोलने से अच्छा है कि इसको हम कर लें तो हमें ज़्यादा समझ में आएगा। तो अगर मैं पहले दोनों को, मैं दोनों इक्वेशन को यहाँ पे ऐड करता हूँ, इसको मैं मान लेता हूँ इक्वेशन 1, इसको मान लेता हूँ इक्वेशन 2। तो इक्वेशन, इक्वेशन 1 प्लस इक्वेशन 2, और दोनों इक्वेशंस को ऐड करने का मेरा मतलब ये है कि मैं पहले इक्वेशन के लेफ्ट हैंड साइड को दूसरे इक्वेशन के लेफ्ट हैंड साइड से ऐड करूंगा और फिर पहले इक्वेशन के राइट हैंड साइड को दूसरे इक्वेशन के राइट हैंड साइड से ऐड करूंगा।
तो 37x plus 43x मुझे दे देंगे 7 और 3 होता है 10, 1 कैरी हो जाएगा, 4 3 7 और 1 8, 80, 80x प्लस उसी तरीके से ये भी ऐड हो जाएंगे तो ये भी मुझे दे देंगे 80y equals to 123 plus 117 होगा, 7 और 3 10, तो 0 1 कैरी, 2 और 1 3 और 1 4, 1 2, 240। अब देखिए अब ये कितनी सुंदर सी इक्वेशन बन गई। इसमें और हम इसको सिंपल बना सकते हैं। यहाँ पे भी मुझे 80 दिख रहा है, यहाँ पे भी 80 दिख रहा है, यहाँ पे भी 80 दिख रहा है, तो 80 हम यहाँ से और यहाँ से बाहर कर लेते हैं। तो 80 टाइम्स अंदर बच जाएगा मेरे पास x plus y, x plus y equal to equal to 240। अब अगर मैं दोनों साइड 80 से डिवाइड कर दूं, इधर भी डिवाइडेड बाई 80, इधर भी डिवाइडेड बाई 80, तो ऊपर नीचे मैं 80 से डिवाइड करूंगा तो ये हो जाएंगे 1 के बराबर, और इधर अगर मैं ऊपर नीचे 80 से डिवाइड करूं तो ये हो जाएगा 1 और ये हो जाएगा 3, क्योंकि एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, ठीक है, एटी थ्री ज़ा टू हंड्रेड एंड फोर्टी हो जाएगा। तो फाइनली मुझे यहाँ से मिल जाएगा x plus y equals to 3 के बराबर। तो देखिए ये दोनों इक्वेशन ने हमें कितना सिंपल सा एक इक्वेशन दे दिया कि x प्लस वाई 3 के बराबर है। लेकिन दूसरा इक्वेशन कैसे मिलेगा, तो अब यहाँ पे एडिशन कर रहे थे, अब हम एक काम करते हैं, दोनों को हम यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, यानी कि इक्वेशन 1 माइनस इक्वेशन 2। अब आप इक्वेशन 2 माइनस इक्वेशन 1 भी कर सकते हैं, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ पर अगर हम इक्वेशन 1 माइनस इक्वेशन 2 करें तो x के कोएफिशिएंट को हम एक साथ घटाएंगे, तो 37x माइनस 43x, तो 37 और 43 के बीच की दूरी होती है 6 की, और 37 माइनस 43 कर रहे हैं, यानी कि ये हो जाएगा नेगेटिव सिक्स एक्स के बराबर, और यहाँ पे 43 माइनस 37, तो ये तो पॉजिटिव 6 दे देगा, तो ये plus six y equal to one hundred and twenty three minus hundred and seventeen, तो इनके बीच की दूरी भी छः, छः, छः यूनिट्स की है, तो ये हो जाएगा 6 के बराबर। अब यहाँ से मैं 6 बाहर कर लेता हूँ, तो 6 times negative x plus y equals to 6, दोनों साइड मैं 6 से डिवाइड कर दूंगा तो मेरे पास आ जाएगा negative x plus y equals to, यहाँ पे भी मतलब दोनों साइड मैं 6 से डिवाइड कर रहा हूँ, तो ये ऊपर नीचे 6 से डिवाइड करके हो गया 1, इधर भी ऊपर नीचे 6 से डिवाइड करके बन गया 1, तो ये हो जाएगा 1 के बराबर। तो यहाँ से मेरी दूसरी इक्वेशन आ गई negative x plus y equals to 1। अब इन दोनों इक्वेशंस को हमने तोड़ के एक दो छोटे छोटे सिंपल इक्वेशन में हमने तोड़ लिया, एक है x plus y equals to 3 और दूसरा है negative x plus y equals to 1। अब अगर हम इन दोनों को साथ ही साथ सॉल्व कर दें तो हमें हमारा जवाब मिल जाएगा। तो चलिए वो करते हैं। X प्लस वाई मेरा 3 के बराबर है और नेगेटिव x प्लस वाई मेरा 1 के बराबर है। अब इसको सीधे सीधे सॉल्व करने का तरीका क्या है कि चलिए हम दोनों को यहाँ पे ऐड कर देते हैं, मतलब क्या कि हम इनको एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कर लेते हैं जल्दी से।
एलिमिनेशन मेथड। तो उसके लिए अगर हम इन दोनों को यहाँ पे ऐड करेंगे, क्योंकि एलिमिनेशन मेथड में हमारा मेन मकसद होता है किसी भी एक वेरिएबल को गायब करना। अब आप इक्वेशंस को सब्ट्रैक्ट करके वो काम करिए या फिर इक्वेशन को ऐड करके वो काम करिए, जैसे भी करिए, आप किसी भी एक वेरिएबल को एलिमिनेट कर दीजिए, हटा दीजिए, तो फिर आपका काम हो जाएगा। तो वो करने के लिए अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को यहाँ पे सिंपली ऐड कर देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे x का कोफिशिएंट है पॉजिटिव वन, यहाँ पे x का कोफिशिएंट है नेगेटिव वन, तो जैसे ही मैं ऐड करूँगा दोनों तो आपस को आपस में एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, तो ये और ये कैंसिल हो जाएंगे, y और y मुझे दे देंगे two y equals to three plus one four. दोनों साइड अब अगर मैं टू से डिवाइड करूँगा तो y की वैल्यू आ जाएगी फोर अपॉन टू, यानी कि टू के बराबर। तो y हो गया मेरा टू। अब आप किसी भी इक्वेशन में y की जगह टू डाल के x की वैल्यू निकाल दीजिए। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं x plus y equals to three है, तो y की जगह अगर मैं टू डाल दूँ तो x की वैल्यू क्या आएगी, ये हो जाएगा थ्री के बराबर। दोनों साइड टू में सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो x की वैल्यू आ जाएगी थ्री माइनस टू, यानी कि वन के बराबर, यानी कि मेरा x वन है और y टू के बराबर है। बताइए ये जो इतना भारी भरकम सा हमें यहाँ पे इक्वेशन दिया हुआ था, इसके कितने सिंपल से सोल्यूशन आ जाएंगे हमारे पास, x बराबर वन और y बराबर टू के हो जाएगा।